तो जैसे कि दोस्तों हॉन्डा जल्दी अपनी ला रही है एक और सस्ती SUV कार तो चलिए जानते है कौन सी है कार, क्या है फीचर्स, क्या है कीमर तो दोस्तों हॉन्डा ने साल 2014 में डैडी भी हुई आटो एक्सपो के दोरान अपनी नई वीजन एक्सेस वन कॉंसेट से परदा उठाया था अब खबर आ रही है कि कमपनी इस कार का प्रोडक्शन मार्किट में हम सभी के लिए अगस्त के महिने में फाइनली कमपनी लाँच करने वाली है दोस्तो आप सभी को बताना चाहूँँगा कि मिली जानकारी के अनुसार कमपनी इस क्रॉस ओवर को 1.5 लीटर के आई वीटी एसी पैट्रोल इंजन के साथ पेश करने वाली है जो की बीए सिक्स नाम से अपडेट होगा जो की सी वीटी गेर बॉक्स से लेस होगा साथ ही इसमें आपको पावर टैन का आप्शन भी कमपनी ने दिया है इस क्रॉस ओवर को हॉन्डा वीजन और हॉन्डा एक्स रवी के साथ पोजीशन में लाया जाएगा दोस्तों आप सब एक बताना चाहूँँगा कि हॉन्डा की ये नई एक्सेस वन कॉंसेट कार मार्केट में मद्यवरगी परिवारों को देखते वे लांच करी जाएगी और इस कार की कीमत दोस्तों अन्य कारों से काफी सस्ती होने वाली है बता देखी हॉन्डा ने इस कार का डिजाइन एक्स्टीन एच डिजाइन से लिया है वीजन एक्सेस वन कॉंसेट में लार्ज टच स्क्रीन इन्फो टीट्मिन्ट सिस्टम आपको देखने को मिलेगा इसके साथी कंप्टी ने इसमें आपका मेनी लिष्ट डैश वोट का इस्तमाल भी किया है हॉन्डा इस कार को भारतिय बजार में काफी कम कीमत में हम सभी के लिए लॉंच करने वाली है दोस्तो इस कार के अंदर आपको 1.5 लिटर का पैट्रल DTCI इंजन आप्शन देखने को मिलेगा जो की BS6 नाम से अप्डेट किया गया है इंजन आपको 5.5 आर्पेम पे 67 BSP की पावर और 3.5 आर्पेम पे आपको 90 अनम का पिकप टॉप जनरेट करके देगा बताना चाहूँगा दोस्तो इस कार को काफी अच्छे प्राइस के साथ मद्दे वरगी परिवारों को देखते वे हम सभी के लिए लॉंच किया जाना है दोस्तों इंटीर की बात करें तो बताना चाहूँगा कि हॉंडा की नई XS1 SUV के इंटीर सेग्मेंट के हिसाब से इसको डिजाइन किया गया है यानि इसके अंदर काफी अच्छे एडवांस फीचर साथ आपको देखने को मिलने वाले है इसका मिनी कूपर जैसा डिजाइन आपको देखने को मिलेगा कार में आपको 7.0 इंच का टैसी स्क्रीन इंफो ट्रीट्मेंट सिस्टम देखने को मिलेगा जो की Android, Auto, Apple, CarPlay, Connectivity सुविधा के साथ मार्केट में आएगा साथ ही साथ दोस्तों इस कार के अंदर आपको ABS और Airbags, Reverse Parking Sensor, Speed Alert System और Seat Pelt Reminder जैसे अन्य फीचर्स को मौझूद करवाया गया है अगर दोस्तों कीमत की बात करें तो बताना चाहूँआ कि Honda अपनी नई SUV सब 4 मीटर XS1 को हम सभी के लिए 2 विरिंट में मार्केट में लॉंच करने वाली है जिसमें आपको एक Standard Model और एक Mid Model देखने को मिलने वाला है अगर Standard Model की कीमत की बात करें तो मद्यवरगी परिवारों को देखते में दोस्तों Honda का काफी अच्छा आप सभी को तोफा मिल रहा है क्योंकि इसके Standard Model की कीमत मात 3.30 लैक रुपीज रखी गई है अगर Top Viren की बात करें तो करीबन 5.70 लैक रुपीज तक जाने की समभावना है दोस्तों Market में आते ही Honda की ये SUV काफी तहल का मचाने वाली है अगर आप इस कार को अपने लिए लेना चाहते है तो फटा फट दोस्तों comment box में जाईए अपना नाम और city का नाम लिक्क्या में comment करिए ताकि मैं आप सभी को address पर वाइट करवा पाऊं जहां पर आप इस कार को अपने लिए book कर पाए वीडियो पसना है तो बिना लाइक करें बिल्कुल मैच जहेगा मिलेगे मैं आपसे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद